राजस्थान के जैपूर को पिंक सिटी कहते हैं। जहर को कलरफुल बनाने के पीछे एक खास कारण था। दरसल ये मचवारों की बस्ती है और लोग कई-कई महीने घर से बाहर रहते थे। भारी बर्फ पढ़ने की वज़े से उन्हें अपना घर नहीं मिलता था। जिस वज़े से मकान को अलग-अलग रंगों से रंगा गया। सेंटा माटा फवेला ब्राजील की सलंबस्ती सेंटा माटा फवेला इस देश की खूपसूर्ती को चारचान लगा देती है। यहां गरीबों की रंग-बिरंगी जुग्या हैं जिन्हें देखने के लिए परेटक दूर-दूर से यहां आते हैं। नूक ग्रीनलैंड नूक शहर ग्रीनलैंड की राजधानी है। नूक शहर की खूपसूर्ती यहां के प्राकृतिक नजारे हैं। यहां रहने वाले लोगों ने अपनी जरूरत के हिसाब से छोटे-छोटे घर बनाए हैं। यह रंगीन घर यहां की सुंदर्ता को चार्चा अंत लगा देते हैं। पासुआ सिटी मेक्सिको की छोटी सी बस्ती है जो क्राइम के लिए खासी प्रसिद्ध है। क्राइम खत्म करने के लिए सरकार ने अनूठा कदम उठाया। 20,000 पेंट का इस्तमाल करके पूरी बस्ती को रंगीन बना दिया जिससे टूरिस्ट की नजर पड़े और यहां घूमने आए। गूमने के लिए सिंगापूर बहुत अच्छी जगा है। यहां की सबसे साफ और सुन्दर जगा है एलकॉफ ब्रिज जो 1997 में बनाए गया था। 2014 में फिलिपिन्स की आर्टिस्ट पैसीटा एबाड ने इस ब्रिज में कुछ बदलाव करना चाहा और 900 लीटर पेंट लगा कर पुल को शांदार और रंगीन बना दिया। न्यूस एक्स्प्रिस की रिपोर्ट